जय हिंद दोस्तों, चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर 17 candlestick मोमेंटम के बारे में। Candlestick मोमेंटम के बारे में देखिए, candlestick दो प्रकार के होते हैं, एक बुलिश candlestick और एक बियरिश candlestick. जैसे दो प्रकार के candlestick होते हैं, उसी तरह से दो प्रकार के मोमेंटम होते हैं candlestick का। पहला बुलिश मोमेंटम, दूसरा बियरिश मोमेंटम। बुलिश मोमेंटम देखिए ये है बुलिश मोमेंटम, candlestick हमेशा ऊपर की तरफ जा रही है, बायर यहाँ पे बहुत ज़्यादा है तो बुलिश है। और ये देखिए बियरिश मोमेंटम है, यहाँ पे देखिए सेलर बहुत ज़्यादा है इसलिए सप्लाई ज़्यादा हो गया है और सप्लाई ज़्यादा होने के कारण मार्केट डाउन की तरफ जा रहा है। ठीक है, देखिए बुलिश मोमेंटम के बारे में, देखिए बुलिश मोमेंटम दो तरह के होते हैं। पहला मोमेंटम जो होता है वो डिक्रीजिंग बुलिश मोमेंटम और दूसरा इंक्रीजिंग बुलिश मोमेंटम। ठीक है, इंक्रीजिंग को ही बोलते हैं एक्सेलरेटिंग और डिक्रीजिंग को बोलते हैं डी एक्सेलरेटिंग। ठीक है, देखिए बुलिश मोमेंटम में जो डी एक्सेलरेटिंग होगा, मतलब कि डिक्रीजिंग मोमेंटम होगा, उसका जो देखिए candlesticks का जो साइज होगा धीरे धीरे क्या होगी, डाउन ते छोटा होते जाएगी। यहाँ पे देखिए छोटा हो गया, यहाँ पे देखिए और छोटा हो गया, यहाँ पे देखिए और छोटा हो गया, अब धीरे धीरे और जाके छोटा हो जाएगा और यहाँ पे मोमेंटम ये ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये मोमेंटम थोड़ा सा है, उसके बाद फिर बढ़ा, फिर बढ़ा, फिर बढ़ा, तो ये मोमेंटम क्या होती जा रही है, बढ़ते जा रही है, फिर यहाँ पे जाके बहुत ज़्यादा बड़ा हो सकता है। ठीक है, तो ये इसको क्या बोलते हैं, एक्सेलरेटिंग मोमेंटम, इंक्रीजिंग मोमेंटम। ठीक है, एक्सेलरेटिंग मोमेंटम इसको बोलते हैं डी एक्सेलरेटिंग मोमेंटम। ठीक है, यहाँ पे देखिए और दूसरा देखिए एक फास्ट और एक स्लो मोमेंट होता है, मोमेंटम होता है, सॉरी फास्ट मोमेंटम और स्लो मोमेंटम। फास्ट मोमेंटम में बड़ा बड़ा कैंडल बनते चला जाता है, बड़ा बड़ा कैंडल बन रही है, देखिए यहाँ पे एक कैंडल बड़ा बना, बड़ा बना, बड़ा बना, बड़ा बना, तो इसको क्या बोलेंगे, फास्ट मोमेंटम। बहुत जल्दी मोमेंटम देगा, मतलब आपको पैसा बहुत जल्दी बना देगा इसमें। ठीक है, और एक होता है स्लो मोमेंटम। स्लो मोमेंटम मतलब छोटे छोटे धीरे धीरे जा रही है, धीरे धीरे पैसा आपका बन रहा है, धीरे धीरे पैसा बन रही है, तो इसको क्या बोलते हैं, स्लो मोमेंटम। फास्ट मोमेंटम और स्लो मोमेंटम को आप लोग समझ चुके हैं। अब देखिए बियरिश मोमेंट, बियरिश मोमेंटम में क्या होती है, देखिए बियरिश मोमेंटम भी दो तरह के होते हैं, एक होता है डिक्रीजिंग, एक होता है इंक्रीजिंग। डिक्रीजिंग में क्या होगा कि धीरे धीरे बियरिश कैंडल छोटा होती जाएगी, धीरे धीरे क्या होती जाएगी कि बियरिश कैंडल छोटा होती जाएगी। ठीक है, देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा कैंडल थी, उसके बाद ये छोटा हुआ, उसके बाद ये छोटा हुआ। ठीक है, और देखिए इंक्रीज बियरिश इंक्रीजिंग मोमेंटम क्या होगा, पहले देखिए छोटा होगा, उससे फिर थोड़ा सा बड़ा, फिर थोड़ा सा बड़ा, फिर थोड़ा सा बड़ा, फिर थोड़ा सा बड़ा, फिर सबसे बड़ा। तो यहाँ पे देखिए मोमेंटम ये क्या हो रही है, इंक्रीज कर रही है, किसका, बियरिश का। वहाँ पे बुलिश इंक्रीज कर रहा था, यहाँ पे बियरिश इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। तो चलिए अब देखिए हम लोग इसमें देखते हैं कि कैसे हम लोग को बाई करना है और सेल करना है। देखिए यहाँ पे जैसे कि ये ये डिक्रीजिंग मोमेंटम है, हम लोग पिछले जस्ट अभी देखे हैं। यहाँ पे देखिए, देखिए तो यहाँ पे हम मुझे क्या दिखा कि यहाँ पे जो कैंडल है वो बहुत छोटा बना है। छोटा बना है मतलब इसके बाद कैंडल में भी और ज़्यादा छोटा बने, तो इसीलिए ये कैंडल यहाँ तक जाएगा मार्केट, उसके बाद क्या होगी, मार्केट डाउन चला जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग बाई कर, करते हैं तो यहाँ पे हम लोग को सेल करके निकल जाना चाहिए। क्या करके निकल जाना चाहिए, सेल करके निकल जाना चाहिए। और देखिए एक्सेलरेटिंग मोमेंटम में हम लोग को वेट करना चाहिए, क्योंकि ये तो बढ़ते जा रहा है, बढ़ बढ़ रहा है, पैसा दे रहा है, पैसा जब दे रहा है तो हम लोग को टेंशन क्या है। यहाँ पे पैसा आप लेते जाइए, ठीक है। जब तक एक कैसा कैंडल ना आए, रेड कैंडल ना आए, तब तक आप लोग यहाँ पे सेल मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये मोमेंटम बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, क्या पता बहुत ज़्यादा बढ़े, ये भी हो सकता है। क्योंकि एक जब तक छोटा सा कैंडल नहीं बनेगा रेड, तब तक डिसीजन नहीं ले सकते हैं, ठीक है, कि हम लोग को सेल करना है। जब तक आपको प्रॉफिट हो एंजॉय करते जाइए, ठीक है। यहाँ पे देखिए बियरिश मोमेंटम, बियरिश मोमेंटम, अगर आप पहले से यहाँ पे कोई चीज़ को सेल करके आए हैं, ठीक है, क्या करके आए हैं, सेल करके आए हैं, तो एंजॉय कीजिए प्रॉफिट को जहाँ तक प्रॉफिट मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग क्या कीजिए, बेच, फिर से इसको बाई कर लीजिए और उसके बाद फिर से प्रॉफिट को एंजॉय कीजिए, ये रिवर्सल हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, रिवर्सल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो बियरिश था, बियरिश जो सेलर जो था, जो सेल कर रहा था, उसका सेल लगभग टोटल ख़त्म हो चुका है। अब बायर आ चुके हैं। क्या आ चुके हैं, बायर। धीरे धीरे देखिए यहाँ पे बायर का पोजीशन बढ़ रहा है, यहाँ पे और बायर का पोजीशन बढ़ गया, यहाँ पे और बढ़ेगा, यहाँ पे और बढ़ेगा, फिर सिर्फ बायर का पोजीशन रहेगा और यहाँ पे बाइंग होते जाएगी, ठीक है। तो आप लोग ये देख चुके हैं। अब देखिए इंक्रीजिंग, बियरिश इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग में क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे जैसे कि पहले हम लोग सेल कर दिए, आप लोग को पता होगा कि Share Market में पहले हम लोग सेल भी कर सकते हैं, उसके बाद लास्ट में जब पैसा कम जाएगा स्टॉक का तो हम लोग बाई कर लेंगे। तो मतलब एक सर्कल हम लोग को बनाना होता है। क्या करना होता है, एक सर्कल। मैंने आपको पिछले वीडियो में बना बताया था। अगर पहले आप लोग बाई करो, पर क्या करो, पहले एक बाई कर लो, उसके बाद फिर सेल करो, या तो फिर पहले सेल करो उसके बाद फिर जाके बाई कर लो। लेकिन आपको ये सर्कल कंप्लीट करना है। क्या करना है, बाई और सेल का सर्कल कंप्लीट करना है। जैसे देखिए यहाँ पे बाई है, यहाँ पे सेल है, ये सर्कल है, ठीक है। अगर आप पहले बाई किए तो बाद में सेल कीजिए, अगर बाद में आप सेल किए तो सॉरी पहले आप बाई किए तो बाद में सेल कर दीजिए, या तो पहले आप सेल कर दिए तो बाद में कर, क्या कीजिए, बाई कर लीजिए। लेकिन आपको ये सर्कल पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ बियरिश मोमेंटम है तो यहाँ पे आप कोई चीज़ को सेल कर दीजिए और यहाँ जाके जब पैसा बहुत ज़्यादा कम जाए तो यहाँ पे बाई कर लीजिए। लेट्स आपने दस, दस क्वांटिटी खरीदा है, टेन रुपीज़ का दस क्वांटिटी खरीदा है हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है। अब यहाँ पे जाके पाँच रुपया हो गया, पाँच रुपया हो गया और टेन क्वांटिटी यहाँ पे खरीद लिया पचास रुपया में। कितना में खरीदा? पचास रुपया में आपने खरीदा। तो आपको देखिए कितना का अंतर हुआ, एक सर्कल कंप्लीट किए तो पचास रुपया में ही आपने खरीद लिया। यहाँ पे कितना में बेचा था? सौ रुपया में आपने बेचा, सौ रुपया में और ख़रीदा पचास रुपया में, तो आपको पचास रुपया का प्रॉफिट हो गया ना। तो ऐसे ही शेयर मार्केट में प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोग को पता होना चाहिए।